ये आकाश्वाणी है। आज हिंदी के प्रख्यात रचनाकार जगदीश चंद्रमाथूर का जन्म दिवस है। जगदीश चंद्रमाथूर आकाश्वाणी के महानिदेशक भी रह चुके हैं। आज हम उन्ही का लिखा एक प्रसिद्ध नाटक आपको सुनवाने जा रहे हैं। नाटक है शारदिया। इस नाटक की प्रिष्ट भूमी एतिहासिक है। किन्तो इस नाटक में एतिहासिक यथार्थ को समकालीन यथार्थ के साथ जोड़ कर प्रस्तुत किया गया है। कथा वस्तु का केंद्र महराश्टर का पुणे शहर है और समय है वर्ष 1794। तो आईए सुनते हैं ये नाटक शारदिया। आज हम आपको इस नाटक की पहली कड़ी सुनवा रहे हैं। कौन है? पेताजी घर में नहीं है। कौन है पिताजी घर नहीं हिने घर तुमारे जाखनी ते एंड है तुमारे खदम के आवाद तो पहां है। नरसी बाइचा बारी उन दिनों तुम्हारी खदम हर्क और चोटे थे थे अच्छा इतना पदल गए है अरे बैठो ना दो बरस कम समय नहीं है दो बरस में चंचल तेदिली माधुरी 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 बन गई है यह मैने आज ही देखा मुगल दरबाद किसी यह मेच्छी बोले कहां ठीकी चरना किसी के सिखने से फूर पड़ता है क्या पर हाँ निजाम शाही में रेकर आयू हैधराबाद में बेग में भी देखी और मुंबई में फिरंगें की मैमे भी हम तो ये दो बरस अच्छी तरह कटे हम आज उशा की एक जुर किरन दो पल को चम की तो मालू हुआ कि वे दो बरस तो नीन में गुजरे थे ओहो पर उशा के रिखा नीन की परियों को क्या मुखाबला करेंगी हाज उस्व में तुम्हें देखा तो लगा मानू परियां अपनी रानी को धर्दी पर छोड़ कर उड़ गई है छूटे पुना में कहा ठेरे हैं सरदार जिनसे वाले के हाँ नाम से गौलियर के जान पड़ दो बाई जा बाई में कागल गया था कागल हम दोनों की जन भूमी पुन्यस दनी पर देखा ना तो वो कागल है ना तुम सब कुछ सुना होगा सब कुछ सुना और देखा यशोंत्राव तुम्हारे पिता जी के गड़ पर जम्य हुए है बाबा कहती है कि जब तक कागल को फिर सने पालूँगा तब तक सखाराम नाम नहीं नाना सहाब के या नौकरी पहले भी कर चुके थी सौ सवारों की सरदारी मिली है कागल की याद तुम्हें नहीं आती नर्सिंग अगर मा रहती और तुमने जाती तुम्हें बाबा के पाउं पढ़ दे कि कागल मत छोड़ो न सही खलेदारी लेकिन अपना गाउं तुने छोड़ो पर पर नर्सिंग मा मा तो गई और तुमने जाने क्यों बिना बताय खायब हो गए नर्सिंग क्यों चले गए थे तुम में क्यों गया बाइचे बाई आज अकर तुमारी माँ होती तो उससे तुमारी बात का उता दिलवा था मा जानती थी पर उन्होंने तो कभी किसी को बताया है नहीं क्योंकि मेरा और उनका एक वादा था वादा उससे बोली नर्सिंग तुकेलेदार की लड़की से बेहा करना चाहता है तो कुछ खरकी पूंजी भी तो तयार कर और दूसे दिन में चुपचाप खर से चल दिया मुझसे दामन चुडाने नहीं, दामन चुडाने उसका सुबूत यह देखो क्या है इस पोटली में? अरे, इतनी बारेक साड़ी कितनी हलकी है नर्सिंग, कौन है वे जादुगर जिन्हों ने इसे बुना है? मेरे दोस्त और गुरू कौन? निजाम शाही के एक गाउं में दोचार पुराने कारीगर है दो बरस तक बराबर मैंने उनके ख़दमत की है उनकी बनाई हुई लाजवाब चीज़े में मुंबई ले जाकर फिरंगी मेमों को पेशने लगा देखती हो ना बाज़ा भाई, इस पीछ कितना मोटा हो गया हूँ यानि परियों का शहजादा साओदागर बन गया है साओदागर ही नहीं, कारीगर भी उन लोगों ने अपना हुनर भी थोड़ा बहुत मज़े सिखा दिया है तुम भी इतना बारीग कपड़ा बुन सकते हो? हाँ, लेकिन वे कारीगर तो इससे भी ज़्यादा बारीग बुन सकते हैं मैंने उन्हें काम करते हुए देखा है बाज़ा बाई उसके लिए खास देखे निश्यद करने होगी नर्सिंग हाँ, तुम्हारी माँ होती है तो देखे निश्यद करते देर नहीं लगती है नर्सिंग, बावा से बात करोगे ना? सोचा तो यही था लेकिन, लेकिन मुझे फॉरन लोट जाना है सौधा कर फिर अपने काफिले को लोट चला बाई जबाई, यह दूसरा काफिला है एक पूंजी एकटी कर लिए अब दूसरी एकटी करनी है वो पूंजी, जो किसी भी माराटे का आभूशन है मेरी तलवार को रख्त कशिंगार चाहिए मैं मुस्कुरा हूँ यहां सुभा हूँ मुस्काओ भाई जबाई, मुस्काओ आज तो सभी माराटा रम्नियों के मुस्काने का समय है श्री मंत पेशवा के चंडे के नीचे आज बहुत दिनों की बाद सभी माराटा प्रमुक एकत्र हुए है निजाम को अपने दुरहाग्रे का प्रमुक भुगतना ही पड़ेगा नर्सिंग, यो दिक्षेतर में जाने से पहले एक बार मिलोगे न? नहीं, पूना नहीं रोटूगा इसलिए भाईचा भाई, तुमसे मिलने आया हूँ तुमसे विदा लेने दो बरस हुए कागल छोड़ने से पहले भी तुम शरत पूर्णी मा को ही आये थी लेकिन तब तुमने ये नहीं बताया था कि तुम जा रहे हो शरत पूर्णी मा की विदा वियोग के लंबे बद पर चांद ही भी गेर देते मेरे लिए तो अंगारे ही रहते है नरसी कागल के शरत की विचान नहीं राते है हमें कव वापस मेलेंगे नहीं जानता भाइचा तुम्हारे निकट को जाहे तुमसे दूर शरत पूर्णी मा की तरे तुम मेरे मानस पर चाहीं रहती है भाइचा भाई दहबल मुस्कान की साथ मुझे बिदा दो नर्सीन अपनी कटार तो देना क्या करोगी? लाओ तो इधर लो अरे बाई या बाई अपना मुठा चीर लिया तुम्हे मस्ते कागी करो नर्सीन इस रक्त से तुम्हारा ठीका करूगी विजय लक्षमी तुम्हारी सहायता करे और मेरी भी तुम्हारी इस जुंगली के नन्ने खाव को कभी नहीं भूलूँगा अपने पिता जी से कह देना नर्सीन नर्सीन न मा का बादा पूरा किया अब उनके उपर है नर्सीन बाई जा बाई विदा दो विदा दो मेरी शाथिया शाहरतिया नर्सीन लाओ मैं पत्ती बान दूँ कौन? सर्ना बाई ये खाव हरा ही रहने दो बच्पन ना करो छोटी मालकन लाओ मैं बान दूँ मेरा बच्पन मुझे वापस दिला दे सर्कार आते ही होंग सर्ना जी बाबा से तो कह से केगी? कह तो दे थी पर सरकार का विश्वास मेरे उपर से उठ गया है तेरा प्रहम है सर्ना मा के समय से तो हमारे साथ रह रह रही है तुम्हारे बापुने कोई और रह पकड़ ली है बाई-जा बाई और अब ना वो नीचे निगाह डालते हैं और ना पीछे प्यार के फूलों को ठोकर लगेगी शुप हो सर्ना बाई मैं तेरी बात छुटलाऊंगी लज्जा त्याक कर मैं स्वयम कहूंगी बाबा से मन की बात और मना लूगे उन्ही निश्चे ही निश्चे ही मालिक आ रहे है शाहिए सर्ना जा तुझा अंदर जा और सुन इस साड़े को अंदर संभार कर रख दे ठीक है ना ले बेती मुझे आने में थोड़ी देर तो हो गई लेकिन तेरे लिए एक खुशखबरी लाया हूँ बलके एक क्यों दो बाबा हात्मों नहीं दोएगा आप ठके होंगे सुन तो ले पहली खुशखबरी ये के कागल की खिलेदारी मिलने का रास्ता निकलाया सच कागल क्या यश्वंतरा ओपर चढ़ाई करो कि बाबा उसकी जुरुवत नहीं पड़ेगी आज सिंधिया महराज तक मेरी पहुँच हो गई है बात ये है कि अरे ये तिरी उंगली से खुट क्या हुआ किसनी बाबा जुरा से चोट लग गई है चोट कोई आया था भी जी नरसिंग ओ नरसिंग राओ हाँ हाँ उसे देखे तो बरसों हो गए लेकिन हाँ मुझसे भी किसी ने जिक्र किया था किसने किया था याद आया सरदार जिंसे वाले ने वो कह रहे थे कि नरसिंग बड़ा योग की आदमी है जी इसी बीच उन्होंने व्यापार में खूब पूंजी जमा कर ली है व्यापार? लेकिन जिनसे वाले तो कह रहे थे कि नरसिंग राचकाच में ने पूंग है हाँ बबा हाँ निजाम के दरबार में गोविंदरा उकाले के साथ आ जा चुके है कागल गया था क्या? वहाँ की भी बातें कर रहे थी पुरानी बातें मा की बातें तुम्हारी मा? बाबा? मा ने नरसिंग से माने बाबा? नरसिंग से उन्होंने तुम्हारी बास समझ पे नहीं आई बाबा मा ने नरसिंग से वादा किया था बाबा, नर्सिंग और मैं बाइजा, कहां तू और कहां वो दो टुक्रों का मोहताज मोहताज नहीं बाबा, अब उसके पास पूझी है पूझी? मेरी कलौती बेटी और उसकी शादी नर्सिंग से असंभव बाइजा बाई, तू नहीं जानती कि नर्सिंग राओ जैसे तेरे यां दास रहेंगे लेकिन बाबा, माँ के वादे का किसका वादा, कैसा वादा, मैं नहीं जानता तेरी माने क्या वादा किया था मैं इतना जानता हूँ कि तुझे मेरी आग्या मानने होगी नादान लड़की तेरे पिता की महत्वा कांचा कागल पर नहीं रुकेगी उसके यग को पूरह करने के लिए अगर तेरी आखुती की जुरूरत हो तो भी मैं नहीं हिचकूंगा मेरी आखुती मैं मरने के लिए तयार हमा मुझे मरन का आदेश तो बाबा, लेकिन नर्सिंग का चुप हो जाओ, आज से नर्सिंग तेरा कोई नहीं है, कहां गया है वो? नहीं जानती, लेकिन यूद्धी के पहले लौटेंगे नहीं, इस उंगली के रख्ट से मैंने उनका तिलग किया है, रख्ट का टीका, देखता हूं यही उसका काल बने है, बाबा, बाबा, भाव साहब, एक सवाल बार-बार मेरे मन में आता रहा है, कौन सा सवाल बाबा फड़के, घरदा नदी का ये किनारा, आपके शिवर के लिए उतना सुरक्षित नहीं है, उबर, खाबर और जार जहंकार से बरे इस किनारे तक शत्रु आसानी से आ सकता है, यही तो खास बा लखे, तुम सैनिकों के इतनी चोटी टुकड़ी के साथ क्यों गए, जी, सैनिकों का साहस बढ़ाने, और दुश्मन ने तुम पर जो चोट की, उससे क्या साहस बढ़ा फड़के, तुम्हें उल्टे पाउं लौट आना पड़ा, क्या चोट खाकर तुम्हारे लौट आने निजाम कितने पानी में है, अभी लाया महराजी, निजाम पर गहरावार करना ही होगा, मैं सोच रहा था, अभी समय नहीं आ है, बाबा फड़के हूं भाव साहब, बदला लूँगा, मैं बदला लूँगा, और आज सबेरी की घटना ने वो दिन निकट ला दिया है, आली आली जा, नर्सिंग राव, बताओ निजाम के क्या मनसुबे हैं, हाँ, क्या समाचार लाए हो, निजाम की छाओनी में जश्ट मनाया जा रहा है, आली जा, का जा रहा है कि बाबा फड़के, पीट दिखा कर फाके, जूट, पीट दिखा कर, बिल्कुल जूट, तुम ही तो कह रहे थे कि तुम्हारी पूच पर दाट लगाया है, पूच तो पीछे ही होती है, तो क्या दांट लगाने के बाद निजाम कोई पेंत्रे भी दिखाना चाहता है, जी हाँ, अली जा, लेकिन वो हमला नहीं नाच के पेंत्रे होंगे, निजाम अली की छावनी में सभी तर जी हाँ, भाव साहब, हत्यारों की मार से ज्यादा चुबन होगी इस नाच में, साफ साफ बता दोना नर सिंग राओ, निजाम ने हुक्म दिया है, कि आज रात के जश्न में एक तमाशा भी दिखाया जाए, जिसमें नकाल औ भान नकले उतारेंगे, किसकी, आपकी बाबा साहब, आपके साथ ही भाव साहब, नाना साहब और सिंधिया माराज की, गोविंदराव काले क्या चुपचाब सब कुछ देखेंगे, क्या गोविंदराव निजाम से अभी सुलह की उमेद रखते हैं, कि आज भी निजाम की दरबार में हाज भी बजा रहे हैं, आली जब तक युद्ध का एलान नहीं हो जाता, तब तक राजदूद को शत्रु की तोह लेने के लिए उसकी यहां रहना ही होगा, सुलह की कोशिशें भी इसलिए जारी रखते हैं, सुलह मरीच का है, भाव साहब, आप सिनापती हैं, तुरही बजाने की आग्या दीजिए, वो भी सुनाई है तुमने काम की बात, जल्दी बताओ, जो करना है वो अभी निश्चित की लेते हैं, उतावले पंद से काम नहीं चलेगा बाबा फड़के, नरसिंग राफ, ठीक से बताओ, कल कैसे मौका मिलेगा, तुमने अभी कहा कि आज रात जश्न है, सामने वाले दस्ते कल रदो बदल की बात पकी है, तब ठीक है, मैं खुद जाओंगा अपनी तुपों के साथ, यही मौका होगा तुपों से गोला बारी का, आपकी बड़ी तुपों के लिए नदी का दक्षनी मोड़ वाला किनारा ही ठीक रहेगा भाउ साहब, उसके सामने ही वो खाटी है, जि इस पर से होकर रसत की गाड़ियां आ जा रही हैं, जी हाँ भाउ साहब, केले के पीछे एक रास्ता है, एक नाला है वहाँ, उसी पर चार नौ से एक तंग पुल बनाया गया है, तुम उन लोगों में घुल मिलकर जा सकोगे ना, मैं तो आज नाटक में उन्ही नकालों के स साथ रूप भी थरूँगा, ठीक है, उन लोगों के साथ उसी रास्ते से जाओ, और नाले का पुल काट दो, कोशिश करूँगा सैनापती, श्री पंत के आशिरवास ये काम भी पूरा करूँगा, शाबाश, गोविंद राव जी काले को आज ही सावधान कर दू, लेकिन मे मेरी एक विनिती है सिंधिया महराज, सैनापती जी मेरी एक ही मांग है, आप ही सुने, इस युद्ध में हमारी जीत निश्य थे, श्री मंत के छंडे की नीचे शक्ति का अजे पुंजे कत्र हुआ है, पर मेरी विनिती है महराज, कि आप लोग निजाम पर विजय के पाद जब चौथर उसके उदंड़ता का निप्टारा करने बैठें, तो महराठा और निजाम राज्चियों में इस पश्ट तोर पर खोशना है कराएं, बातें तुम्हारी निराली हैं, लेकिन कहे जाओ, कहे जाओ, पहली खोशना ये महराज, कि दोनों राज्चियों में हिंद मानों की मस्जितों को चोट पहुचाए जाएगी, दोनों एक दूसरे के साथ मेल मिलाब से रहेंगे, हमने तुम्हारी बात सुन ली है, नरसिंग राफ, ऐसी बात की तुरंथी मन्जूरी देना मुम्किन न हो सकेगा, इसलिए सेनपती के नाते मैं इतना जरूर कह देना कि तुम शाम तक अगर इस काम के पूरा होने की सूच न दे सके, तो विजय के बाद संधी के मौके पर तुम्हे परिशद के सामने अपनी बात रखने का मौका दिया जाएगा, भाव साहब, मेरे प्रस्ताओं पर ठीक मौके पर विचार कर लिया जाए, इस से जादे मुझ कि बहकी करता है, जो हो युद्ध का रास्ता निश्चित है, चले नाना फणना भी सहा प्रतीक्षा कर रहे हों, नहीं बावश पर का संझे नहीं, हम, लेकिन आज की रात, रातें आते हैं और सूनी निकल जाते हैं, इस तो जंजत है युद्ध के मैदान में, पूना के शर दोच सब्वाली फोश होती, लेकिन याद के बिछले रात को रौशन तो नहीं कर सकते हैं, कौन, शर जराओ घाट के, आप यहां कब से चुपे होए थे, जितना अच्छा ही हुआ, आया तो मारू हुआ के आप लोग मंत्रों ना में ही, तो आपने सब कुछ सुन लिया, हा हां, कल की तयारे? जहां, वो तो सब ठीक है, लेकिन आप किसी से न कहें, तो आपको एक चेतावनी दे तुमें, चेतावनी? किसी से न कहिएगा, सर्दार जिनसे वाले से भी नहीं, वाला करता हूँ, आपने जिस फेदिये को इतनी लगाम दे रखी है, उससे साफधान रह नरसिंग राओ, लेकिन आपका मतलब, आदमी तो हो काम का जान पड़ता है, काम का आदमी तो है, लेकिन सर्दार जिनसे वाले का खास आदमी है, और वे हमारे खास सर्दारों में से हैं, और फिर जो समाचार उसने दिया है, वो बिलकुल ही सही जान पड़ता है, मैं कब कह किवार भी खड़ी की जाती है क्या मतलब फिर सरदार जिनसे वाले से ज्यादा अच्छी तरह मैं उसे जामता हूं कागल का ही रहने वाला है वो हालिजा मुझे लगता है कि निजाम से उसकी मिली भगत है घजब हो गया तब तो परुश्रम भाव को सावधान करना होगा अभ कि तयारी चलने दीजिए आक्रमन के लिए प्रस्तुत रहना है पर पीछे से कोई दगा न दे जाए इसकी भी तयारी करनी है अच्छा हुआ आप आगए सेवा तो धर्म है ब्रहमन हूं महराज एक बात हो हाँ हाँ माला माल कर दूँगा आप खुसकी बातें फिर होंगी मह कुछ निजी कठनाईया कागल की केले धारी आपकी सारी कठनाईया दूर हो जाएंगे नाना साहिप से कह चुका हूं कि युद्ध के बाद वे आपको मेरी नौकरे में आने दें यहां पदोनाती भी कर दूँगा अनुक कहीत हूं सिंदिया महराज आग्या दीजिए कल यह ठीक है ठीक है खौफना का अदमी है शमशीर की तरह मुझे देह की प्यास है उसे खून की लिखो सिध्धु स्री पूज निया माता जी बाई जमना बाई और बाई लक्षिम बाई को दौलत राव सिंध्या का प्रणाम पहुचे उज्जैन से भेजी हुई आपकी चिठ्छे मिली यह उत्तर में जुद्ध के मैदान से भीज रहा हूं निजाम की शेखी समाप्त करने का दिना चुका है आपने अपने खर्चे के विश्य में लिखा है और पिता जी के दिहान के बाद किये गए मेरे वाज़े की और संकेत किया है आप तो आप तो कैं लिखा है तुमने पढ़ो जी वो अमहराज का युद्ध के शिविर में भी आपको सोदेली माताओ और घर की चिंताओं का ध्यान रखना हो रहा शरजराव खाट गए आप बड़े चुपचाप आए जी एक तो ये युद्धकाद है दूसरे आपके अपने खर्चे भी तो है अब फिर एक बात और है अभी तो आली जहा के अंतापुर की शोभा भी आनी है हाँ आपनो उस बात पर फिर सोचा सिंधिया महराज ने तो कल मुझे माला माल कर देने की बात कही थी लेकिन देखता हूँ के अभी तो आपका अपना ही ठिकाना नहीं क्यों निजाम की चौथ में मेरा सबसे बड़ा भाग होना चाहिए मेरे उपर फरोसा करें तो आपको एक नई दिशा बता सकता हूँ नाना परनावीस की तिजोरी में नो करोड रुपया है नो करोड शर्जे राओ शर्जे राओ जी आपको तो जल्दी ही हमारे दर्बार में आना चाहिए तयार हूँ आलिजा युद्ध समाब तो होते ही हमारी तोपे इस समय भाव के नित्रित में घरज रही है जी हाँ सुन रहा हूँ गोला बारी के धमा के लेकिन कल ही रात मेरे भेदिये ने खबर दी है के के मेरा अनुमान सही था क्या नरसिंग राओ विश्वास खाती निकला सुबूत पतका सुबूत है अभी अभी मोर्चे पर एक भारी दुर्गतना हो गई है उसी की सूचना देने हाँ आपके पास आया था निजाम के दस्तों पर गोला बारी के लिए भाव साहब ने अपनी भारी तोपों के लिए जो स्थान चुना था ठीक वहीं पर दुश्मनों की गोलियों की बहचार हुई क्या उसकी वो शर्त है उसके वो खोशना है आप ठीक कहते थे गहरी साथ शर्जराव खाट के भयंकर विश्वास गात भाव साहब शायद यहां आते हूँ उनसे और नाना साहब से मशवरा जुरूरी है उसके लिए मौका नहीं है आली जा दुविता छोड़िये आपको और मुझे साथ साथ बहुत से काम करने हैं यह तो मामूली सी का रिवाई है चलिए आप नाना फोड़ना वीस के तंबू में पहुँचिए इस बीच मैं काम पूरा करते हूँ आपके माथे पर चोट ज्यादा है अभाव साहब नहीं नहीं छोटा सा ही घाव है कहां है सिंधिया महरावज शीविर खाली है सरदार जिन सिवाले बाहर कोई अनुचर भी नहीं मिला क्या उन्हें इस दुरगटना की सूचना मिल गई होगी शायद किसी हरकारे ने बता दिया तब तो वे आकरमन के लिए आतुर होंगे नरसिंग राव की थोड़ी देर यहीं प्रत्विक्षा करना जरूरी होगा सरदार आप घोड़ा लेकर बावा फड़के के पास दोड़ जाए कहीं जल्दी में वो सवारों को हुक्म दे दी मैं यहीं नरसिंग का इंधार करता हूँ अच्छी बात है आप थोड़ा आराम भी कर ले अभी तो बहुत काम करने मेरे माथे पर ये चोट विठल मारक है उसके बुढ़े पिता को क्या जवाब दूँगा भाउ साहब आगा है नरसिंग राफ निजाम के जशन का क्या हाल हुआ महफिल तो जम रही है लेकिन उनके पैर उखड रहे आपकी तोपों ने दुश्मनों में तेहल का मचा दिया है भाउ साहब ये क्या आपके माथे पर ये चोट नरसिंग मेरा भतीजा विठ्थल मेरे पास ही खड़ा हुआ तोपचयं को आदेश दे रहा था उसी समय जाने कहां से गोलियों के बोचार आई और विठ्थल वहीं ठेर हो गया गोलियों के बोचार लेकिन ये नामुम्किन है निजाम के जिन दस्तों के पास बंदूखे थी वे तो उस समय बाद थे ही नहीं भाउ साहब खेर उसे भूल जाओ मराठा सेनपति आज तुम्हारे शब्दों की राह देख रहा है बोलो क्या पुल काट दिया गया जी हाँ भाउ साहब मैंने और मेरे उन्हीं कलावन साथियों ने काट दिया पुल को शाबाश नर्सिंग शाबाश मुशीर बुल्क मुठी में आया ही चाहता है उसकी रसत का रास्ता तो खत्व हो गया अब हम इसी समय अपनी फूरी शक्ति सचत्रू पर आक्टरमन करेंगे सेना पती भाउ साहब की जय हो आपको आली जास हिंदिया महराज ने याद किया है कहा है महराज नाना साहब पनावीश के खैमे में मेरे पास तो खेर चलो बढ़ी लंबी दारी बढ़ाई है तुमने युद्ध के बाद ही सफाई होगी भाउ साहर मेरी चलो बढ़ाई साहर नहीं भाउ साहर को अकेले ही बुलाया है गोलियों की पॉचार वो कहां से आई होगी तुम कुस समझ में नहीं आता खेर मेरा काम तो पूरा हो गया काम अभी पूरा नहीं हुआ नर्ज सिंग कौन ओ तुम पाउसाब के साथ नहीं गए अभी तो तुम्हारा काम तमाम होना है क्या तो किस का अनुचर है उदंट तंट सिपाहियों बांद लो उसकी मुष्टे किस की आग्याशे है आली जासि इंदिया महाराज की चुट है ये ठोका है सदार जिस्चे वाले सदार असका मुझ का प्लाच कूस तो एज़ा उसको फॉरन है खोड़े सया है राको राथ से निकाल ले जो छे दिन का रास्ता दो दिन में ही पूरा करना होगा चौँ काम पूरा हुआ जो शर्जे राव की चपेत में आएगा अज़ी चूर चूर होजाएगा तुम कैसे लौट आए आपने जिहां रास्ते से लौटना पड़ा आपके पत्र में गणपती के लिए दूसरी आग्या का उलेक नहीं था उसलिए दूसरे आग्या पत्र पर आली जाके दस्खत कराने हैं वो दो दिन दाग भिजवा दूंगा जाओ फॉरन जाओ जो आग् शारदीया अभी आप जगदीश चंद्र माथुर के लिखे इस प्रसिध नाटक की पहली कड़ी सुन रहे थे नाटक की निर्देशक थे दीनानाथ ध्वनी संयोजन गोपाल सक्सेना का था नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे नाटक की दूसरी और अंतिमकडी प्रसारित की जाएगी केंद्री नाटक के कांश के लिए तयार किये गए इस नाटक को आकाश्वानी के दिल्ली केंद्र से प्रसारित किया गया कर दो हुआ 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 है